6 जून 1981 एक पैसिंजर ट्रेन जिसका नंबर था 416DN जो बिहार के मानसी से बिहार के ही सेहर सकी और जा रही थी इस जर्णी की लेंथ लगबग 45 किलोमेटर थी और ये एक पैसिंजर ट्रेन के लिए करीब 2-3 घंटे का सफर था जब ये ट्रेन बदला घाट और धमारा घाट के बीच से गुजर रही थी तब ही कुछ ऐसा हो जाता है कि इस ट्रेन में बैठे 800 लोगों की जान चली जाती है आखिर क्या होता है उस दिन? आईए आज की इस वीडियो में जानते हैं उन दिनों बरसात कमो समता सारी नदियों का पानी काफी बढ़ावा था बदला घाट और धमारा घाट के बीच एक बागमती नदी का पुल आता है ब्रिज नमबर 51 नदी का पानी ट्रेन ट्रेक्स के बहुत ही करीब था वो पैसिंजर ट्रेन जब उस ब्रिज से गुजर रही थी तबी एक तेज बहाव आता है और ट्रेन के नौ में से साथ कोचिस को अपनी चपेट में ले लेता है वो हाथसा इतना भैयानक होता है कि बताया जाता है कई लोग ट्रेन के पार्ट्स में फस कर तडब तडब के मर जाते हैं कई लोग बाढ़ की चपेट में आ जाते हैं आसपास के गाओं वाले भी एक दम से लोगों को बचाने नहीं आ सके क्योंकि वो हालती नहीं थी कि उन्हें उस तेज बहाव नदी से rescue किया जाए इस हाथसे के बाद कई दिनों तक search operation चलता है 5 दिनों की कड़ी मेनत के बाद गोता कोरों ने 200 से भी जादा लाशे निकाल दी सरकारी आखड़ों के मताबिक करिब 300 से जादा लोगों की मौत हुई मगर वहां के लोगों का कहना एक ही 800 से भी जादा लोगों की मौत हुई थी आखिर क्यों सरकारी आखड़े इतने कम बताते हैं इसका एक simple सा रीजन है की जो लोग टिकट लेकर सफर करते हैं उनकी तो आईइंटिटी हो जाती है मगर जो लोग टिकट लेकर सफर नहीं करते उनकी कोई भी government document में आईइंटिटी नहीं होती है आखिर ये हाथसा हुआ क्यों इसको लेकर कई रीजन्स बताय जाते हैं कोई कहता है कि तेज आंदी की वज़े से ये हाथसा हुआ कोई कहता है कि नदी में अचानक बाड़ा आ जाने से इसके अलावा कुछ लोगों का ये भी कहना है कि पुल पर आई एक गाय को बचाने के लिए लोको पाइलेट अचानक से एमर्जन्सी ब्रेक लगा देता है जिसकी वज़े से ट्रेन में मौजोद 9 में से 7 कोचिस डिरेल हो जाते हैं और डिरेल होने के बाद में फिरुजबाद रेल डिजास्टर होता है जिसमें करीब 400 से भी जादा लोगों की जान जाती है ये हाथ सा दो ट्रेनों की कोलिजन्स की वज़े से होता है दोनों ट्रेनों में करीब 2500 से भी जादा लोग ट्रेवल कर रहे थे इस accident के बारे में भी एक detailed वीडियो चाहिए तो मुझे comment section में जरूर बताना